ओम सायराम जै सायराम वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करती हूँ अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और मुझे अपना सपोर्ट दीजिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो बहुत-बहुत स्वागत है आपका सवाल आपके जवाब साई के में So choose your lucky star और साई बाबा से आपको अपने answers मिलेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि सबसे पहले तो आपको बाबा पर ध्रिट बिश्वास रखना होगा अपने आपको सरंडर कर देना होगा साई के आगे कि जो आपको मन्जूर है बाबा वही हमें भी मन्जूर है और दूसरा अपना दिल साफ रखना होगा अपने दिल में सच्चाई रखनी होगी तभी आपको अपने सही उत्तन मिल पाएंगे और बाबा से मन ही मन में बोलना होगा जो आप हमारे लिए सोचोगे वह हमारे लिए अच्छा होगा अपने मन में कोई शंका नहीं लानी यानि कोई डाउट नहीं लाना पांच मिनट आँखे बन करके महसूस करें कि आप बाबा की सम्मुक खड़े हैं साम्दे घरे हैं, फिर 5 मिनट बद फिर आपको आगे खोलनी है और कोई भी इन में से स्क्रीन में दिये गए स्टार को चूस करना है अगर आप फर्स स्टार चूस करते हैं, यानि परपल स्टार चूस कर रहा हैं अगर आपने तो आपका उतर होगा नमबर 65 यानि कि बाबा आपसे कह रहे हैं कि सत्य सामने आने से संदे दूर हो जाएगा वास्तविक्ता का ज्यान होगा तथा नवीन वस्तुओं की प्राप्ति एवं खुशी होगी नियंत्रन और सायम अवश्यक होगा यहां बाबा आपको समझाना चाते हैं कि सच्चाई का जब सामना होगा तो सारे डाउट क्लियर हो जाएगे सच्चाई सब के सामने आएगी नई वस्तुओं आने की अशंका है साथ में खुश्या लेकर आएगी लेकिन कंड्रोल और पेशंस रखना जरूरी है तो आगे बढ़ते हैं अगर आपने ग्रीन स्टार चूस किया है तो आपका उत्तर होगा आपका उत्तर है भाई या रिष्टेदार के सायोग से लंबी अवदी से रुका काम पूरा होगा मंगल कारे से लाब पुत्र प्राप्ती संभावित यानि कि आपका लखी नंबर है 61 तो इसका मतलब यहाँ पे साही बाबा आपको समझा रहे है भाई या कोई भी रिष्टेदार की हेल्प से कोई भी काफी टाइम से रुका हुआ काम आपका पूरा हो जाएगा और किसी अच्छे कारे से आपको लाब होगा मंगल यानि शुप कारे से आपको लाब होगा और जिनके पास अभी तक कोई उलाद नहीं है बाबा ने उन्हें पुत्र प्राप्ती का आशिरवान दिया है तो चलिया आगे बढ़ते हैं और अगर आपने येलो कलर स्टार चूस किया है तो आपका अंसर उत्तर होगा आपका लखी नंबर है 107 भूके को भोजन कराओ अंदान करो सब उल्ज़ने सुलच जाएंगी तुरंट सिध्धी मिलेगी इश्ट का नाम जबते रहे और प्रयास जारी रखे यहां भब आपको समझा रहे हैं कि भूके को भोजन कराने से यानि कि अंदान करने से आपकी सारी परशानियां दूर हो जाएंगी इससे आपका नाम होगा इश्ट का नाम जबते रहे अपने प्रहू, अपने इश्वर अपने गुरू का नाम जबते रहे और अपना प्रयास जारी रखे बाप्रसाद से जीवन प्रसंता वा प्रकाश्ते भर जाएगा लाप्राप्ति के सु अफसर आएंगे आप भाग्यवान है श्री साई की शारण में ही रहे यानि कि यहां बाबा आपको समझा रहे है कि साई बाबा की किर्पा से आपका जीवन खुशियों और रोश्णी से भ प्रफिट होगा आप बहुत लगए हैं कि आप साई बाबा की शारण में है और आपके जीवन में साई बाबा है आशा करती हूं कि आपको अपने प्रश्णों के उत्तर मिल गए होंगे और कहीं न कहीं आप उन उत्रों से रिलेट भी कर पाए होगे इसी आशा के साथ आप प्रशने साथ प्राण में साथ थैस झाल झाल झाल